गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel pathfinder classes Chhapra में। जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे वीडियोस के अपडेट्स आपको समय समय पे मिलते रहें। ये आपका पार्ट 7 वीडियो चैप्टर का पार्ट 7 वीडियो में अब हम लोग शुरू करने जा रहे हैं समुच्चयों का अंतर यानी कि डिफरेंसेस ऑफ Sets. ठीक है, तो इसकी परिभाषा देखते हैं। दो समुच्चयों ए और बी का अंतर समुच्चय जो होता है उसे ए माइनस बी से लिखा जाता है। अब ए माइनस बी होता क्या है, तो ए माइनस बी का अर्थ है, ए माइनस बी का क्या अर्थ है कि ए के उन सभी अवयवों का समुच्चय, ए के उन सभी अवयवों का समुच्चय जो बी में नहीं है, जबकि ए और बी इसी क्रम में लिए जाएं। यानी कि ए और बी इसी क्रम में लेने का मतलब यह है कि ए को पहले रखेंगे और बी को बाद में रखेंगे, तो उसमें उन सभी अवयवों का समुच्चय लेना है ए के उन सभी अवयवों का समुच्चय जो बी में मौजूद नहीं है। ए माइनस बी का मतलब यही हुआ कि ए के उन सभी अवयवों का समुच्चय जो बी में मौजूद नहीं है। ठीक है, तो ध्यान रहे यहाँ कह रहा है कि ए और बी इसी क्रम में लिए जाने चाहिए, यानी ए पहले होगा और बी बाद में होगा। तो इसका कहने का अर्थ है कि मान लीजिए ए माइनस बी आ रहा है एक्स, एक्स उन सभी एलिमेंट का समुच्चय है जो ए में बिलोंग करेंगे और एक्स बी में बिलोंग नहीं करेगा। इसका कहने का तात्पर्य यही ना हुआ, समझ रहे हैं ना बात को। यानी कि अगर कहीं दिया हो कि एक्स एलिमेंट जो है बिलोंग कर रहा है ए माइनस बी में, इसका तात्पर्य यह हुआ कि एक्स जो एलिमेंट है ए में मौजूद है और एक्स जो एलिमेंट है वो बी में मौजूद नहीं है। समझ रहे हैं ना इसका मतलब। चलिए अब हम लोग इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए एक सेट ए दिया है, ठीक है, ये आपका एग्जाम्पल फर्स्ट मान लेते हैं 1 2 3 4, और बी में जो एलिमेंट दिए गए हैं, बी में जो एलिमेंट दिए गए हैं 3 4 5 6। तो अगर आपको यहाँ ए माइनस बी ज्ञात करना है तो ए के उन सभी अवयवों का समुच्चय जो बी में नहीं है, यानी कि देखिए आपको करना क्या है, जो कॉमन है उनको देख लीजिए, 3 और 4 दोनों में है, तो जो ए में बच जाएगा ना वही, तो यही यहाँ कह रहा है कि ए के उन सभी अवयवों का समुच्चय, ए के उन सभी अवयवों का समुच्चय जो बी में मौजूद नहीं है, तो बी में 3 और 4 मौजूद है, इसलिए इसको छोड़ के बाकी जो ए में बच जाएगा वो लिखेंगे। अगर आप यहाँ बी माइनस ए निकालते हैं तो यहाँ हो जाता है बी के उन सभी अवयवों का समुच्चय जो ए में नहीं है, तो यहाँ सिर्फ 5 है, तो उसको लिखते हैं। समझ गए ना। यानी कि यहाँ से आपको पता ये भी चल रहा है कि ए माइनस बी ये बी माइनस ए के बराबर नहीं होता है। ठीक है, ये अभी आगे तो ये पढ़ेंगे ही, लेकिन अभी आपको यहाँ से यही ना कंफर्म पता चल रहा है। चलिए अब इसका वेन आरेख द्वारा समझते हैं कि करके। चलिए पहला हम लोग लेते हैं, पहला, ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या लेंगे, एक आयत ले लेंगे समष्टि समुच्चय के लिए। ठीक है, यहाँ पे इसको डिनोट कर देते हैं आप एस से, और इसके अंदर हम लोग मान लेते हैं या कंडीशन लिख देते हैं सबसे पहले कि ए माइनस बी ए माइनस बी कब, तो जब ए सब प्रॉपर सबसेट हो बी का, ए बी का प्रॉपर सबसेट हो, यानी कि ए के सभी तत्व किसमें मौजूद है, बी में मौजूद है, यानी कि बी जो होगा ये बड़ा वाला सर्कल हो जाएगा और इसके अंदर ए हो जाएगा, क्योंकि ए के सभी एलिमेंट क्या है, बी में मौजूद है ना, यानी कि ये वाला जो वृत्त देख रहे हैं ए के लिए है और ये सेट बी के लिए है, ठीक है। अब अगर ए के सभी एलिमेंट जब बी में मौजूद होंगे तो किसको रंगेगा, इसको एग्जाम्पल से एक समझिए, इसको एग्जाम्पल से समझिए कैसे। तो मान लीजिए ए बराबर वन टू थ्री दिया है, ठीक है, और बी बराबर one two three four five ये दिया है, ठीक है। तो अगर आपको यहाँ ए माइनस बी का निकालना है मान, तो देखिए दोनों में क्या है, तो ये कॉमन ए है, तो यहाँ लिखने का मतलब ये हुआ कि ए के उन सभी अवयवों का समुच्चय जी जो बी में मौजूद नहीं है, तो बी में तो सारा एलिमेंट ना मौजूद हो जाए, या कि इसमें कुछ नहीं बचेगा ए में, यानी कि फाइव, यानी कि फाइव, यानी कि जब इसमें रंगना होगा तो कोई हिस्सा नहीं रंग सकता है क्योंकि इसमें एक भी एलिमेंट नहीं आ रहा है। तो यहाँ से एक फॉर्मूला आपको ये पता चल गया कि ए माइनस बी जो होगा ना, ए माइनस बी का मान, ए माइनस बी का मान फाइव होगा। कब, जब आपका ए कह रहा हो कि बी का प्रॉपर सबसेट हो, ए बी का प्रॉपर सबसेट हो, तो ये हो जाएगा। और इसमें कोई भी एरिया इसको नहीं रंगेंगे, कोई भी एरिया साइडेड नहीं होगा क्योंकि एक भी एलिमेंट नहीं आ रहा है ना इसमें। चलिए सेकंड देखते हैं, सेकंड देखते हैं हम लोग इसका कंडीशन। सबसे पहले एक समष्टि समुच्चय यानी कि एक आयत चित्र ले लेते हैं। चलिए ये आपका समष्टि समुच्चय को डिनोट कर रहा है ना, यहाँ एस दे देते हैं, ठीक। हम यहाँ एक कंडीशन ले लेते हैं कि A minus B, A minus B जब बी सबसेट हो, प्रॉपर सबसेट हो ए का, यानी कि बी के सभी एलिमेंट ए में मौजूद हो, यानी कि कुछ इस तरह से आपका फिगर बनेगा, ये बड़ा वाला फिगर ए हो जाएगा, है ना, और इसके अंदर जो होगा वो बी हो जाएगा, ऐसे होगा ना कुछ। चलिए तो ये हो गया ए और ये हो गया बी। एग्जाम्पल समझिए, ए बराबर आपके पास दिया है one two three four five six, ठीक है, और बी बराबर दिया है वन और टू, चलिए यही दो एलिमेंट मान लेते हैं। तो अगर हम यहाँ ए माइनस बी की दिखाएं तो ए के उन सभी अवयवों का समुच्चय होगा जो बी में मौजूद नहीं है। तो कौन कौन से बी में मौजूद है, तो वन और टू को छोड़ के जो बच जाएंगे इसमें वही ना, यानी थ्री फोर फाइव सिक्स। तो इसी कंडीशन के अनुसार ना है बी, देखिए ए का प्रॉपर सबसेट है कि नहीं, बी के सारे एलिमेंट ए में मौजूद है ना, तो ये उसी पे ना उदाहरण है। तो यहाँ एलिमेंट कौन से ले रहे हैं, जो ए में बच जा रहे हैं, तो इस देखिए यही ना ले रहे हैं थ्री फोर फाइव सिक्स। तो अगर इस वृत्त में देखेंगे और इस वृत्त में देखेंगे तो इसको छांट दीजिए, जो बाहर हिस्सा बचेगा वही ना रंगेंगे, यानी कि ये वाला हिस्सा हम लोग रंग देंगे, ये ना बच जा रहा है बी को हटाने के बाद ये बाहर वाला, ये जो अंदर है ना, इस छोटे वाले वृत्त के बाहर जो हिस्सा है वो बच जा रहा है, तो इसको आप रंग देंगे, ठीक है। यहाँ से आपको क्लियर हो गया। चलिए अगला देखते हैं।
तीसरा देखते हैं हम लोग। तीसरा सबसे पहले आपको क्या लेना होगा, एक समष्टि समुच्चय लेना होगा, ठीक है। इसको डिनोट कर देते हैं हम लोग एस से, ठीक। हम लोग यहाँ कंडीशन ले लेते हैं कि A minus B, A minus B जब ना तो ना तो ए प्रॉपर सबसेट हो, प्रॉपर सबसेट हो और ना बी ए का, या ना जोड़ना चाहिए था हमें, और ना बी ए का प्रॉपर सबसेट हो, यानी एक दूसरे के कोई प्रॉपर सबसेट ना हो, यानी कि कुछ एलिमेंट उसमें कॉमन दिख रहे हो, कुछ इस तरह से, है ना, इस तरह से, ठीक है। तो इसको एग्जांपल से समझते हैं। सबसे पहले ये ए हो गया, ये आपका बी होगा। चलिए, तो ए माइनस बी का मान कैसे निकालेंगे? मान लीजिए आपके पास ए बराबर एलिमेंट दिया है, इस, इसके अनुसार हम लोग एग्जांपल लेते हैं वन टू थ्री और फोर, और बी बराबर एक सेट दिया है आपके पास, दिया है थ्री फोर फाइव, समझ रहे ना। तो यहाँ अगर देखिए क्या बताया है कि ना ही ए बी का प्रॉपर सबसेट है और ना बी ए का प्रॉपर सबसेट है, नहीं ना है, कोई भी एलिमेंट पूरे पूरे से मिला है, नहीं मिला है। तो यहाँ आपको ए माइनस बी निकालना होगा। तो कैसे निकालिएगा, तो जो कॉमन है उसको छांट देंगे और जो इसमें बच गया, जिसमें बच गया, तो इसमें बच गया वन और टू ना, वन और टू, तो वन और टू यानी कि इसमें जो दोनों में कॉमन है ये वाला हिस्सा छांट देंगे और जो ए में बचेगा यानी यही वाला हिस्सा रंगेंगे। ऐसे आपको ये एग्जाम्पल से क्लियर हो जा रहा है, समझ रहे हैं ना, यहाँ है यानी कि दोनों सर्कल्स में देख रहे हैं ये कॉमन है, ये कॉमन है, दोनों सेट में ये कॉमन है, तो इसको छांट दीजिए, जो बच जाएगा ये में वो वाला हिस्सा हम लोग रंग दिए, समझ गए यहाँ से। चलिए अगला देखते हैं, अगला हम लोग चार नंबर देखते हैं। चलिए इसका जस्ट एक अपोजिट देखते हैं, आपके बी माइनस ए करके देखते हैं, सेम अभी जो देखे थे ना तीन नंबर उसी का। चलिए ये आपका समष्टि समुच्चय हो गया। हम लोग कंडीशन ले लेते हैं बी माइनस ए जब जब ना तो ना तो ए प्रॉपर सबसेट हो बी का और ना और ना बी प्रॉपर सबसेट हो ए का, ठीक है, दोनों में से कोई किसी का प्रॉपर सबसेट ना हो, यानी कि यहाँ ए सेट ये हो गया और एक सेट यहाँ पे हम लोग बी ले लेते हैं कुछ इस तरह से, ठीक है। तो ये आपका ए है और ये बी है। चलिए इस एग्जाम्पल को एक और एग्जाम्पल से समझते हैं। एक दो तीन चार, ठीक है, बी बराबर दिया आपके पास तीन चार और पाँच, समझ गए ना। तो अगर यहाँ आपको b माइनस ए देखना है तो b के उन सभी अवयवों का समुच्चय होगा जो a में मौजूद नहीं होगा। तो बी में कौन सा जो है जो a में मौजूद नहीं है, सिर्फ पांच ना, तो सिर्फ ये पांच, यानी कि यहाँ से ये पता चला है कि जो b में बचेगा उसको रंग देना है, b माइनस ए का मतलब है ना, यानी कि ये हिस्से को रंग देंगे, समझ रहे हैं ना। चलिए अगला देखते हैं।
चलिए पांचवा आपका देखते हैं। हम लोग सबसे पहले एक समष्टि समुच्चय ले लेते हैं। ये आपका समष्टि समुच्चय हो गया, इसका नाम दे देते हैं एस, ठीक है। और कंडीशन ले लेते हैं कि A minus B, A minus B जब A इंटरसेक्शन B बराबर हो फाई, A इंटरसेक्शन B बराबर हो फाई का मतलब आपको याद आया कि A और B असंयुक्त समुच्चय है। A और B क्या है? असंयुक्त समुच्चय है। यहाँ से यही ना पता लग रहा है, आपको बता चुके हैं कि A इंटरसेक्शन B यानी जब दोनों में एक भी एलिमेंट कॉमन नहीं होंगे तो वो असंयुक्त समुच्चय होंगे ना। यानी या ऐसे भी लिख सकते हैं कि जहां A और B या A और B असंयुक्त है, असंयुक्त, सॉरी असंयुक्त होगा ना, चलिए असंयुक्त समुच्चय है। चलिए हो गया, दोनों का कहने का सेंस एक ही है। चलिए तो हम लोग लेते हैं असंयुक्त मतलब कुछ भी एलिमेंट इनमें कॉमन नहीं है, यानी कि ये ए सेट हो गया और ये आपका बी सेट हो गया, ठीक है। दो सेट दोनों भिन्न भिन्न प्रकार से अलग है इधर। तो यहाँ अगर इस तरह से एग्जाम्पल देखा जाए, ए बराबर मान लीजिए आपके पास है वन टू थ्री फोर और बी बराबर आपके पास दिया है है ना फाइव सिक्स सेवन। तो यहां से अगर आपसे कहे कि ए माइनस बी बताइए तो कुछ कॉमन नहीं है, दोनों में कुछ कॉमन है नहीं है, तो ए के उन सभी अवयवों का समुच्चय जो बी में मौजूद है, तो ये सारे अवयव ऐसे हैं जो बी में मौजूद नहीं है, यानी कि वन टू थ्री फोर ये चारों आ जाएंगे ना, यानी कि ये टोटल टोटल रख देंगे। यानी कि यहां से एक फॉर्मूला आपका बन गया, ये फॉर्मूला आप याद रखेंगे कि ए माइनस बी बराबर होता है ए, ए माइनस बी बराबर क्या होता है ए, जब कब ए इंटरसेक्शन बी बराबर दिया हो फाई, ए इंटरसेक्शन बी क्या दिया हो फाई, यानी कि ए और बी जब असंयुक्त दिया होगा तो ऐसा हो जाएगा। चलिए एक और देख लेते हैं सेम इसी पे। चलिए छठा कंडीशन देख लेते हैं। जितने भी आपको हो सके ना, जितने एज पॉसिबल हम सारे आपको बता देंगे, इतना अच्छा से आपको कंसेप्ट क्लियर करा देंगे कि आपको कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी टीचर को से पढ़ने की जरूरत नहीं है। और टीचर से भी आप सवाल कर सकते हैं कि सर जी ये कैसे होगा, ये कैसे होगा। आपको अक्सर ये टीचर्स चैप्टर नहीं पढ़ाते हैं, ठीक है, सेट रिलेशन फंक्शन कोई कंसेप्ट नहीं दे पाते आपको, मुझे जहां तक लगता है आप देखे होंगे अपने टीचर्स को भी नहीं दे पाते हैं, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं, ये समष्टि समुच्चय हो गया। हम लोग अब की बार क्या करते हैं कि अब की बार हम लोग b माइनस ए निकालते हैं। कब? तो जब a इंटरसेक्शन b बराबर फाई हो, यानी कि असंयुक्त हो a और b तब, ठीक है। तो इसमें भी अगर उदाहरण देखना चाहें तो उदाहरण से भी आप देख सकते हैं। चलिए सबसे पहले फिगर बना लेते हैं। ये आपका ए सेट और एक बी सेट, दो सेट हो गए। चलिए अब इसमें इसको लिख देते हैं ए और इसको लिख देते हैं बी। देखिए एग्जाम्पल, ए बराबर दिया है वन टू थ्री फोर और बी बराबर जो सेट है आपको दिया है फाइव सिक्स सेवन ठीक है, अगर हम आपसे कहें कि यहाँ निकालना है आपको b माइनस ए तो b के उन सभी अवयवों का समुच्चय जो मौजूद नहीं है तो इसके सारे अवयव जो इस, इसमें मौजूद नहीं है, सारे हो जाएँगे, है ना? फाइव सिक्स सेवन यानी होल सेट बी ही आ जा रहा है वापस, है ना? यानी किसको रंगेंगे? इसको रंग देंगे। यानी एक और यहाँ से फॉर्मूला आपको जनरेट हो गया। क्या जनरेट हो गया? कि b माइनस ए बराबर होता है b जब A इंटरसेक्शन B बराबर हो फाइव यानी कि ए और बी असंयुक्त हो तब। तो आपको यहाँ से समुच्चयों का अंतर पूरी तरह से क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये अगला है आपका टॉपिक समुच्चय का पूरक, यानी कि कॉम्प्लीमेंट ऑफ़ ए सेट ठीक है कॉम्प्लीमेंट क्या होता है किसी सेट का, उसके बारे में देखते हैं। तो किसी समुच्चय ए का पूरक समुच्चय वह समुच्चय समुच्चय ए का पूरक समुच्चय वह समुच्चय जिसमें समष्टीय समुच्चय एस के वे सभी अवयव हैं जो ए का अवयव नहीं है, ठीक है। समष्टि समुच्चय के वो सभी अवयव ले लेंगे जो ए के अवयव ना हो, और ए के पूरक समुच्चय को हम लोग ए डैश या ए के पावर सी यानी ए का पावर ए का पावर सी यानी कि मतलब ए का कॉम्प्लीमेंट से सूचित करते हैं, ए डैश या ए का पावर सी से सूचित किया जाता है। तो चलिए पहले एक एग्जाम्पल देख लीजिए। मान लीजिए आपके पास एक समष्टि समुच्चय दिया है, उसमें एलिमेंट है one two three four five six seven, चलिए इतना ही काफी है। अब आपके पास ए एक सेट दिया है, उसमें एलिमेंट मौजूद है वन टू थ्री, तो इसका जो आपको पूरक निकालना होगा या तो आप ए डैश से सूचित करेंगे या ए का पावर सी से, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि उन सभी अवयवों का समुच्चय एस के उन सभी अवयवों का समुच्चय जो ए का अवयव नहीं है, तो ए का अवयव वन टू थ्री है, वन टू थ्री को छोड़ के जो बच जाएगा ना फोर फाइव सिक्स और सेवन, ये हो जाएगा, है ना। यहाँ से आपको ये क्लियर हो गया। अब देखिए, अब स्पष्टता यहाँ से एक और बात चीज आ रही है कि ए का पावर ए डैश या ए का पावर सी जो होता है ना वो एस माइनस ए होता है। आप एस माइनस ए भी करिएगा, यानी कि इस समष्टि समुच्चय में से इसको घटा दिया जाए तब भी यही आएगा ना। देख लीजिए इसमें से इसको घटा दीजिएगा तो इसके हुए सभी अवयव लिखेंगे ना जो ए का अवयव नहीं है, तो यानी यही ना बचेगा, है ना। तो दोनों तरफ से ये क्लियर होता है। यहाँ एक फॉर्मूला बन गया कि ए डैश बराबर होता है S minus A, S minus A समष्टि समुच्चय माइनस ए। यानी कि एक और चीज यहाँ से दिख, दिख रहा है कि एक्स जो वैसे एलिमेंट होंगे जो एक्स बिलोंग्स करेगा एस से, इसका मतलब ये ना होता है एस से बिलोंग्स करेगा और एक्स जो है ए से बिलोंग नहीं करेगा। माइनस का मतलब ये ना होता है। यानी कि यहाँ से अगर एक और चीज यहाँ क्लियर हो गया कि अगर एक्स बिलोंग करता है X अगर बिलोंग कर रहा है ए डैश से, x अगर बिलोंग कर रहा है ए डैश से, तो यहाँ आप ऐसे कह सकते हैं कि x नहीं बिलोंग करेगा ए से। कहने का मतलब यहाँ देखिए, यहाँ से देखिए ए डैश का मतलब क्या है, ए का कंप्लीमेंट। तो देखिए ए का कंप्लीमेंट यहाँ ये आ रहा है फोर फाइव सिक्स सेवन। तो अगर वह x एलिमेंट इसमें मौजूद है, यानी कि जैसे मान लीजिए फोर, यहाँ देख रहे हैं फोर ही एलिमेंट है, फोर यहाँ जो ए डैश में बिलोंग कर रहा है, तो देखिए क्या यह फोर ए में बिलोंग कर रहा है, नहीं ना कर रहा है। तो वही चीज कह रहा है कि अगर कोई एलिमेंट x बिलोंग कर रहा हो किसी कंप्लीमेंट में, तो वह उस सेट में उस कंप्लीमेंट जिस जिस सेट का होगा उस सेट में बिलोंग नहीं करेगा। समझ रहे हैं इस बात को? तो इसका भी यूज हम लोग आगे प्रूफ सब में करेंगे, ठीक है। अब चलिए इसका हम लोग वेन आरेख देख लेते हैं। चलिए, तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग क्या लेते हैं, एक आयत ले लेते हैं, इसको समष्टि समुच्चय दिखा देते हैं, यूनिवर्सल सेट दिखा देते हैं। चलिए ये आपका एस हो गया, ठीक। अब हम लोग मान लेते हैं इसके अंदर कोई सेट यहाँ पे है ए, ठीक है, ए एक सेट है यहाँ पे, है ना, और हमें क्या निकालना है, ए डैश की बात करनी है। तो आपको एग्जांपल से एक बता दें, पहले समष्टि समुच्चय कर ले लेते हैं एग्जाम वन टू थ्री एज मान लीजिए टेन तक दिया है, ठीक है, और ए बराबर दिया है आपका वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो अगर ए डैश की बात करेंगे तो क्या रखेंगे, एक दो तीन चार को छोड़ के बाकी जो बच गए, यानी कि पांच बचेगा, छह बचेगा, सात बचेगा, आठ नौ और दस। यानी कि कहने का मतलब कि इस ए को छोड़कर बाकी जो बच गया, तो बाकी समष्टि समुच्चय में ये सब पूरा एरिया ना बच जा रहा है, यानी कि ये टोटल एरिया आपको शेडेड कर देना है, ये टोटल एरिया बस ए को छोड़कर, है ना, उस सर्कल को छोड़ के उसके बाहर का जितना भी रेक्टेंगल में एरिया बच जा रहा है उस सबको रंग देना है। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया, समझ गया पूरा। तो इससे तो ये आपको क्लियर हो गया, इसमें एक ही है आपका वेन आरेख एक ही बनेगा और कोई कंडीशन नहीं होगा। अब चलिए हम लोग समुच्चयों के बीजगणित के नियम या समुच्चय के संक्रियाओं पर कुछ नियम दिए गए हैं, इनको देख लेते हैं। यानी कि law of algebra of sets या कह सकते हैं लॉ ऑफ सेट ऑपरेशंस, ठीक है। तो इसमें पहला आपका नियम है वर्गसम नियम, यानी कि आइडेम्पोटेंट लॉ, यानी कि किसी समुच्चय ए के लिए पहला फॉर्मूला क्या है कि किसी समुच्चय ए के लिए ए इंटरसेक्शन ए जो होता है वो ए के बराबर होता है, और दूसरा जो है ए यूनियन ए जो होता है ए के बराबर होता है। इसी को वर्गसम नियम कहा जाता है। तो चलिए एक एक करके दोनों को हम लोग प्रूफ करेंगे। तो हम लोग पहले को दो तरीके से, दोनों को दो दो तरीके से प्रूफ कर सकते हैं। तो चलिए दोनों तरीके से आपको दिखा देते हैं। पहला तरीका क्या होगा, पहला दोनों इजी तरीका है, आपको बस जो नियम समझा है ना इस वीडियो में, इसके पिछले वीडियो में, वो सब चीज ध्यान रखना है, आपको ये क्लियरली समझ में आ जाएगा। ए इंटरसेक्शन ए, ठीक है, तो आप याद करिए आपको ए इंटरसेक्शन बी के लिए क्या लिखवाए थे, तो आपको लिखवाए होंगे कि x colon x, x belongs to A और x belongs to A, यहाँ इस तरह से दोनों जगह ए है तो ए, वहां था आपका एक ए तो एक बी, तो यहाँ ए लिखे थे तो यहाँ बी लिखे थे, याद है आपको जब आपको इंटरसेक्शन पढ़ा रहे थे तो, तो इस तरह से आप लिख सकते हैं ना इसको। यानी इसका तात्पर्य यही ना है कि x belongs, x colon x, x belongs to A, x A में भी बिलोंग कर रहा है और x A में भी बिलोंग कर रहा है, दो, दोनों का सेंस यही होगा। यानी कि यहाँ जो है x A में बिलोंग कर रहा है, यानी कि यहाँ ये आ जाएगा A। इससे ये ना निष्कर्ष निकलता है कि ये क्या है, सेट A के बारे में कह रहा है। तो यहाँ से ये आपको पता चल गया कि A इंटरसेक्शन A बराबर क्या होगा, A। ये पहले तरीके से ये आपका साबित हो गया। चलिए इसको दूसरे तरीके से समझते हैं। तो सेकंड तरीका थोड़ा सा लंबा हो जाएगा, सेकंड मेथड। देखिए हम सबसे पहले इसमें पहले को यहाँ साबित कर रहे हैं, मान लेंगे कि माना x कोई एलिमेंट है जो बिलोंग कर रहा है A इंटरसेक्शन A में, x कोई एलिमेंट है जो बिलोंग कर रहा है A इंटरसेक्शन A में, तो याद है इसको भी लिखना आपको सिखाए थे, तो लिखेंगे x belongs to A, intersection है तो देंगे और, है ना, और यहाँ लिख देंगे x belongs to A, यानी x belongs to A और x belongs to A, तात्पर्य यह हुआ कि x belongs to A, दोनों दो बार लिखने का मतलब ये ना हुआ, यही ना होगा। यानी कि इसलिए आपको पता चल रहा है कि जब x एक एलिमेंट है A इंटरसेक्शन A में बिलोंग कर रहा है, वही x एलिमेंट A में भी बिलोंग कर रहा है, यानी यहाँ से ये पता चल रहा है कि ये इसका सबसेट होगा। A intersection A is the subset of A, ये आप पहला मान लीजिए, ये पहला समीकरण मान लीजिए। उसी तरह से हम लोग फिर दोबारा क्या करेंगे कि माना उल्टा चलेंगे अब की बार इससे, मतलब आपको करना क्या है कि इसका इसको सबसेट दिखा देना है और इसको इसका सबसेट दिखाना है। तो जब एक दूसरे के सबसेट हो जाएगा तो आप याद है ना आपको लिखवाए थे कि बराबर हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ चलिए अब इसको लेंगे कि माना x belongs to A, तो आप इसका सेंस आप ऐसे भी तो लिख सकते हैं कि x belongs to A और x belongs to A, दो बार भी तो ऐसे लिख सकते हैं ना, ये आपको सिखाया है नियमों में, ठीक है। यानी कि यहाँ पे आप ऐसे लिख सकते हैं कि x belongs to, जब और है तो इंटरसेक्शन आ जाएगा ना, A इंटरसेक्शन A, यानी तात्पर्य यह हुआ कि ये जो A है A, ये सबसेट है A इंटरसेक्शन A का, ये दो, तो यहाँ एक तथा दो से, एक तथा दो से यहाँ समीकरण लिख देते हैं, समीकरण एक तथा दो से, इनसे और इनसे देखिए ये इसका सबसेट है और ये इसका सबसेट है, दोनों एक जब दूसरे का सबसेट हो गया तो यहाँ से क्या हो जाएगा, दोनों बराबर हो जाएगा कि नहीं। आपको याद होना चाहिए कि आपको सिखाए थे कि समुच्चय ए और बी बराबर समुच्चय कहलाते हैं जब ए बी का सबसेट हो और बी ए का सबसेट हो। जब याद है ना आपको कि ए सबसेट हो बी का और बी सबसेट हो ए का, तो वो ए बराबर बी हम लोग लिख सकते हैं, याद है ना आपको। तो यहाँ से वही नियम लग रहा है कि जब ए इंटरसेक्शन ए सबसेट है ए का और ए सबसेट है ए इंटरसेक्शन ए का, इसलिए ए इंटरसेक्शन ए बराबर ए, ये आपका यहाँ से प्रमाणित हो गया।
समझ गया? अब दूसरा जो है सेम वही करना है, बस यूनियन है तो यूनियन की जगह पे क्या ला देना है, या ला देना है, ठीक है। तो चलिए इसको भी बता देते हैं, अभी सारे नियम आपको बताएंगे, हर चीज स्टेप बाय स्टेप बताएंगे, बस आपको ढंग से मेहनत करना है और जितना ज्यादा हो सके ना दोस्तों में ये वीडियो शेयर करिए, आपको पूरी तरह से कहीं जाना नहीं पड़ेगा पढ़ने के लिए आपको। और आप खुद पढ़ते भी होंगे तो आप अपने टीचर से हजार सवाल कर सकते हैं ऐसे कि सर ये कैसे होगा वो कैसे होगा, आपको एक कंसेप्ट देंगे, सही कंसेप्ट देंगे यहाँ से। चलिए दूसरा देखते हैं हम लोग यहाँ पे। दूसरे के लिए हम लोग इसका ए यूनियन ए वाला हिस्सा ले लेते हैं, ये एल एच एस वाला पार्ट। अब देखिए इसके बराबर में हम लिख सकते हैं ना, याद है, x colon x belongs to A या x belongs to A, याद है ना, यूनियन की जगह पे या लिख देते थे, यानी इसका निष्कर्ष यही ना निकला कि x colon x belongs to A, यानी कि यहाँ से ये किसका, किसके बारे में बात कर रहा है, तो ये सेट ए के ही ना बारे में बात कर रहा है, यानी होल सेट ए, यानी यहाँ से ये पता चल गया कि ए यूनियन ए जो होगा सेट ए के बराबर होगा। इसको दूसरे मेथड से देखते हैं आप, तो दूसरे मेथड में मान के बनाया जाता है ना, सेकेंड मेथड देखिए, मान मान लेंगे कि x एक एलिमेंट है जो बिलोंग कर रहा है ए यूनियन ए में, ए यूनियन ए में, यानी कि इसका मतलब यह हुआ कि x एलिमेंट जो बिलोंग कर रहा है ए में या x एलिमेंट बिलोंग कर रहा है ए में, यह आ गया ना यहाँ पे यूनियन के जगह। चलिए इसका मतलब यह हुआ कि x एलिमेंट जो बिलोंग कर रहा है ए में, दोनों का सेंस यही कह रहा है, जब ए में बिलोंग कर रहा है या ए में बिलोंग कर रहा है तो यही आएगा ना, यानी यहाँ से ये पता चल गया कि ए यूनियन ए जो होगा सबसेट होगा ए का, इसको फर्स्ट मान लीजिए। उसी तरह से हम लोग मान लेते हैं कि माना, अब की बार आर एच एस से लेकर चलेंगे, x कोई एलिमेंट है जो ए में बिलोंग कर रहा है, तो इसको कैसे लिख सकते हैं, तो ऐसे लिख सकते हैं ना कि x belongs to A या x belongs to A, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए यहाँ से अब ऐसे लिख सकते हैं कि x belongs to A या है तो यूनियन आ जाएगा ना, A union A, clear हो गया यहाँ पे। अब यहाँ से ये ना पता चल गया कि A जो है, x जब A में बिलोंग कर रहा है और x जो है बिलोंग कर रहा है A यूनियन A में, तो x A जो होगा सबसेट हो जाएगा A यूनियन A का, A यूनियन A का ये सबसेट हो जाएगा। तो ये आप दो मान लीजिए, तो एक तथा एक तथा दो से क्या हो जाएगा, यहाँ से जब एक दूसरे का सबसेट हो गया तो A यूनियन A बराबर हो जाएगा A, यहाँ से आपका प्रमाणित हो गया। चलते हैं अगले नियम पे। चलिए अगला है आपका तत्समक नियम है, यानी आइडेंटिटी लॉ, है ना। किसी समुच्चय A के लिए A इंटरसेक्शन S जो होता है ना A होता है, यानी S यहाँ समष्टि समुच्चय है, और A यूनियन फाई जो होता है ना वो भी A होता है। तो चलिए एक एक करके दोनों को साबित करते हैं। पहला देखते हैं A इंटरसेक्शन S बराबर, आप यहाँ लिख सकते हैं कि इसका तात्पर्य हुआ ना कि X है ना कॉलन X, X ऐसा एलिमेंट है जो A में भी बिलोंग करेगा और इंटरसेक्शन है तो क्या आएगा और, X belongs to S. अच्छा, ऐसा x एलिमेंट है जो A में भी बिलोंग कर रहा है और S में भी बिलोंग कर रहा है, यानी कि ये आपको कंफर्म हो गया कि x कोई ऐसा एलिमेंट है जो x बिलोंग कर रहा है A में, क्योंकि जब A और S समष्टि समुच्चय में तो सारे होते हैं ना, तो दोनों में कॉमन A ही ना दिख रहा है। चलिए, तो यहाँ से ये आपको वैल्यू किसका पता चल रहा है, A का है। इसका मीनिंग यही ना हुआ कि x बिलोंग्स टू A का मतलब है, और यहाँ x वो सारे एलिमेंट है, तो यानी कि वो सेट A के बारे में कह रहा है, यानी यहाँ से ये पता चल गया कि A इंटरसेक्शन S बराबर हो जाएगा A, ये आपका साबित हो गया। ठीक है, अब चलिए इसको दूसरे विधि से भी हम लोग साबित करके देखते हैं। सेकेंड मेथड में उसी तरह से जैसे इसके पहले वाले क्वेश्चन में बनाए थे उससे कर देते हैं। माना x कोई एलिमेंट है जो बिलोंग कर रहा है A इंटरसेक्शन S में, A इंटरसेक्शन S में, यानी आप यहाँ इंप्लाइज लिख सकते हैं, implies by x belongs to A और x belongs to S। ठीक है, यानी कि यहाँ से ये पता चला कि x belongs to A, तो x belongs to A का मतलब क्या आ गया कि A इंटरसेक्शन S जो होगा ना सबसेट होगा A का, इसको फर्स्ट मान लीजिए, समझ रहे ना। चलिए अब दूसरा क्या होगा कि हम लोग मान लेंगे माना x कोई एलिमेंट है जो बिलोंग कर रहा है A से, अब की बार इससे चलेंगे ना RHS से, तो यहाँ लिख सकते हैं कि x कोई एलिमेंट है जब अगर वो A से बिलोंग कर रहा है तो हम कह सकते हैं कि वो समष्टि समुच्चय में भी मिलेगा, मिलेगा ना। यानी कि इसका मतलब यह हुआ कि x जो एलिमेंट है वो बिलोंग कर रहा है A इंटरसेक्शन S में, यानी यहाँ से ये पता चल गया कि A is the subset of A intersection S, ये दो हो गया। ठीक है, तो यहाँ एक तथा दो से, एक तथा दो से, एक तथा दो से क्या हो जाएगा यहाँ पे A इंटरसेक्शन S बराबर हो जाएगा A, क्योंकि ये इसका सबसेट है, ये इसका सबसेट है, यानी दोनों बराबर हो गए। अब चाहे ना तो देखिए यहाँ पे एक और काम कर सकते हैं, इतना लंबा ना ले जाने की जगह आप सिंपली भी कर सकते हैं, थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना है। करना क्या है आपको, देखिए अब दूसरे विधि से एक और विधि इसको बता दे रहे हैं किस तरह से आप लिखिएगा। तो लिखने का आपको तरीका समझना होगा यहाँ पे, ठीक है, सबसे जरूरी है। अगर हम लोग क्या करें इस फर्स्ट के लिए, देखिए x एक एलिमेंट है वो बिलोंग कर रहा है A इंटरसेक्शन S में, ठीक है, और यहाँ पे इंप्लाइज एंड इंप्लाइज बाई दोनों तरफ से दे दे, ठीक है, मतलब ये इसको इंगित करेगा और इधर वाला टर्म इसको इंगित करेगा। तब यहाँ देखिए क्या हो जाएगा, x belongs to A और यहाँ लिखेंगे x belongs to S, ठीक है, यानी कि इंप्लाइज एंड इंप्लाइज बाई, ठीक है, यहाँ पे भी दे सकते थे आगे, उसी के आगे दे देते हैं, चलिए इसके आगे ऐसे देते हैं, ठीक है, इसका मतलब हुआ कि x belongs to A, ठीक है। अब इसका तात्पर्य यह हुआ कि ए इंटरसेक्शन एस बराबर ए, ये दोनों बातों को एक साथ कह दे रहा है, इसमें दोनों बातें एक साथ हो जा रही है। यहाँ दिखा रहा है कि ये इसको इंगित कर रहा है और ये इसको इंगित कर रहा है, तो एक बार ऐसे बढ़िएगा तो ये वाला चीज इसका सबसेट हो जा रहा है, और ऐसे उल्टा आ रहा है तो ये चीज इसका सबसेट हो रहा है, तो ये डायरेक्टली यहाँ से दिखा दे रहा है, समझ रहे हैं ना। यहाँ तो ये चिन्ह लगाने का देखिए कितना फर्क पड़ जाएगा, अगर ये लगा रहे हैं तो आपको थोड़ा लंबा बनाना पड़ा है, दोनों को दिखाना पड़ा है, और ये दोनों एक दूसरे को इंगित कर रहे हैं, तो यहाँ से एक से ही आपका ये काम चल जा रहा है, समझ गए ना। तो ये हर एक चीज पॉइंट को नोट करिएगा, एक एक चीज आपको जो बताएंगे। चलिए इसका सेकेंड नंबर देखिए, तो चलिए सेकेंड नंबर देखते हैं हम लोग। ए यूनियन फाई लिए हैं, ए यूनियन फाई लिए हैं, तो यहाँ इसको कैसे लिख सकते हैं कि x colon x belongs to A, या आ जाएगा ना x belongs to phi. अच्छा, x ऐसा एलिमेंट है जो A में मिल रहा है या x element जो है फाई में मिल रहा है, यानी इसका तात्पर्य यही ना हुआ कि x ये फाइनली है कि A में बिलोंग करेगा, ठीक है। यानी कि यहाँ से आपको ये कौन सा सेट प्राप्त हो रहा है, A, यानी कि यहाँ से आपका प्रूफ हो गया कि A यूनियन फाई जो होगा ना A के बराबर हो गया। सेकेंड मेथड देख लेते हैं, अब शॉर्ट वाले से बनाएंगे, है ना, यहाँ आसानी से बन जाएगा। तो हम लोग सेकेंड को देखते हैं, हम मान लेते हैं कि मान x बिलोंग कर रहा है A यूनियन फाई में, तो यहाँ क्या देंगे, इंप्लाइज एंड इंप्लाइज बाई, ठीक है, x belongs to A या x belongs to phi, यानी यहाँ दे सकते हैं इंप्लाइज एंड इंप्लाइज बाई, दोनों तरफ से इस तरह से, है ना, क्या हो जाएगा x belongs to A, यानी कि यहाँ से ये पता चल गया कि A यूनियन फाई बराबर हो जाएगा A। तो इस नियम के प्रयोग से आप इसके पहले वाला जो था ना, उसमें आपका था ना A यूनियन A बराबर A, इसको भी साबित कर सकते हैं इसी से, ठीक है। तो आपको दो बार नहीं दिखाना होगा, है ना, ये डायरेक्टली हो जा रहा है, एक दूसरे को इंगित कर दे रहा है, समझ रहे हैं ना इस बात को। तो ये आपको क्लियर हो गया। अब इसी के साथ क्या करते हैं कि इस वीडियो को इन कर देते हैं। प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें, और हमारे फेसबुक पेज को आप लाइक ज़रूर कर लें, क्योंकि उस पर हम लोग जितने भी एक्टिविटी होंगे क्लासरूम के प्रैक्टिकल्स वगैरह करेंगे तो उस पर वो सारे वीडियोस हम लोग अपलोड करेंगे, ठीक है। तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा दें और जितना ज़्यादा हो सके ना दोस्तों को शेयर करें, कमेंट करें और लाइक करें। लाइक आप लोग बहुत कम करते हैं, वीडियो देखते हैं थोड़ा लाइक भी कर दिया कीजिए और वीडियो को शेयर भी किया करिए। और इससे रिलेटेड आपको लिंक की जरूरत हो, किसी भी क्लास 9, 10th, 11, 12th किसी भी क्लास के लिंक की जरूरत हो तो आप हमारे WhatsApp number seven three zero one double seven double eight double nine पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। और प्लीज़ आप लोग वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि सबको पता चलेगा तभी ना लोग क्लास कर पाएंगे सही से। क्योंकि आपके टीचर्स जो है हमको फाइनली इतना तो पता ही है कि आपको सेट रिलेशन फंक्शन या फिर बहुत सारे के अभी आप देखिएगा ट्रिग्नोमेट्री आपको पढ़ाएंगे तो आपको ट्रिग्नोमेट्री ट्रिग्नोमेट्री जैसा ही लगेगा, ठीक है। ऐसा लगेगा कि आप कुछ अलग ही पढ़े, वहाँ बहुत सारे आपको कंसेप्ट क्लियर कराएंगे, सबके ग्राफ बताएंगे, सबका डोमेन रेंज, बहुत सारा चीज़ है, फंक्शन में बहुत सारा चीज़ आपको इसमें जानना है। तो आप चैनल से जुड़े रहें और सब्सक्राइब कर दें और जितना ज़्यादा हो सके दोस्तों में शेयर करें।